सीढ़ियों के दोनों ओर से रंजू की दोनों बहुएं नैन्सी और स्वीटी एक ही रंग के लहंगे पहनकर उतरती है। ये लो, हो गया ना शापा। इसने भी पिंक कलर का लहंगा पहन लिया। मैंने कहा था ना प्रेम, मेरे वेडिंग ड्रेस का कलर किसी से मैच नहीं होना चाहिए।
बट डार्लिंग, तुमने ये भी तो बोला था ना कि तुम्हारी ड्रेस का कलर रिवील भी तो नहीं होना चाहिए। मुझे पता होता तो मैं विवेक को बता देता कि वो नैन्सी को पिंक लहंगा पहनने ही नहीं देता।
मुझे पता ही था, ससुराल मतलब स्यापा। अरे भाई लव मैरिज मेरी है, उसकी तो अरेंज मैरिज है, फिर क्या इतना ड्रामा। हद हो गई। मुझे अलग दिखना था और ये महारानी मेरी ट्विन बनकर आ गई है। कितने ही सपने थे मेरी शादी को लेकर, जेठानी जी ने सब पर पानी फेर दिया।
अरे नैन्सी, ये तो बस एक कोइंसिडेंस है। वैसे भी अब तुम दोनों एक ही घर की बहू लग रही हो।
अपनी शादी में किसे आम दिखना पसंद होता है? अब मुझ पर कौन ही फोकस करेगा। इसलिए तो मैं कह रही थी कि एक ही दिन शादी का डेट मत रखो। हमारी तो अरेंज मैरिज है, हम तो पंडित जी के दिए डेट पर ही शादी करती। इनकी तो लव मैरिज है, कभी भी कर लेते शादी। हमारे साथ ही क्यों करनी थी? हद हो गई। ये थी रंजू जी के घर आई नई नई बहुओं की एक झलक, जो अब तक घर सही से आई भी नहीं थी। शादी के मंडप पर ये हाल है तो न जाने रंजू निवास में क्या होगा।
पहले बड़े बहू बेटे का फेरा करवा देते हैं, फिर छोटे बहू बेटे का फेरा करवा देंगे।
मुझे बहुत नींद आ रही है विवेक जी, मैं वेट नहीं कर सकती।
ओह गॉड, अच्छा अच्छा मैं देखता हूँ।
यहाँ पंडित जी की बात सुनकर जितनी ही नैन्सी नाखुश थी उतनी ही स्वीटी। मैं मैं क्यों फेरे लूं पहले? पहली बार फेरे लूंगी, कोई गलती हो जाएगी तो सब मेरे मत्थे आ जाएगा। नैन्सी तो मुझे देखकर सब जान जाएगी और अच्छे से करके सबकी लाडली बन जाएगी। मैं बुरी नहीं बनूंगी, नो वे। स्वीटी सभी के सामने खड़ी होकर कहती है, पंडित जी पहले तो नैन्सी ही फेरे लेगी। अचानक जेठानी जी में देवी माता कहाँ से आ गई? मुझे सामने से मौका दे रही है। कहीं इसमें इनकी कोई साजिश तो नहीं है? अह, नहीं नहीं जेठानी जी, आप ही फेरे लीजिए। तुम कायदे से मुझसे छोटी हो ना, तुम ही पहले ले लो फेरे। नहीं नहीं आप जेठानी जी। दोनों बहुओं की बहस में दो घंटे बीत जाते हैं और पंडित जी उठकर जाने लग जाते हैं।
हम चलते हैं जजमान।
अरे पंडित जी, आप कहाँ जाने लगे?
आज का मुहूर्त तो आपकी बहुओं के कलेश में ही समाप्त हो गया है रंजू जी। अब आज कोई मुहूर्त नहीं है, अब तो कल ही फेरे हो सकते हैं। मुझे बता दीजिएगा पहले कौन फेरे लेगा। पूरी रात है, आप लोग विचार कर लें, फिर कल मुझे सूचित कर दें। चलता हूँ, राम राम राम।
रंजू के तो चेहरे का ही रंग उड़ जाता है। जो बहुएं फेरे लेने में इस तरह कलेश कर रही हो, वो ससुराल जाकर क्या ही करेगी। अगले दिन दोनों बहुओं के फेरे एक ही साथ होते हैं और नैन्सी और स्वीटी रंजू के घर की बहू बन जाती है।
विवाह संपन्न हुआ, अब वर वधु जाकर सभी बड़ों का आशीर्वाद ले ले।
नैन्सी सबसे पहले अपनी सास का आशीर्वाद लेने उनके सामने खड़ी हो जाती है। उसे देखते ही स्वीटी भागकर वहां आती है और फिर से दोनों झगड़ने लग जाते हैं। मैं बड़ी हूं ना, पहले मैं पैर छूंगी। यहाँ पहले मैं आई हूँ तो मैं सासू माँ के पैर छूंगी, है ना सासू माँ?
सत्यानाश, तीन घंटे की शादी को दो दिन का कर दिया तुम लोगों ने। अब पैर छूने की रस्म में एक और दिन निकाल देना है क्या?
तो सासू माँ आशीर्वाद पहले किसे मिलेगा?
बोलिए ना सासू माँ। जीती रहो, अखंड सौभाग्यवती भवा। दोनों को ऐसे ही आशीर्वाद दे दिया मैंने, अब पैर छूने की कोई जरूरत नहीं है। बाहर जाओ और गाड़ी में बैठो, अब हम घर के लिए निकलेंगे।
दोनों बहुएं बाहर जाती है। बाहर दो गाड़ियां थी, पर दोनों फिर से एक ही गाड़ी में बैठने के लिए झगड़ने लगती हैं।
इस गाड़ी में मैं बैठूंगी।
नहीं, इसमें मैं बैठूंगी। सब समझती हूँ मैं भाभी, आपको वही चीज़ चाहिए जो मैं लेना चाहती हूँ। यहाँ मैं पहले आई तो इस कार में भी मैं ही बैठूंगी।
अच्छा तू बैठेगी ना, बैठ और पहुंच कर दिखा ससुराल।
स्वीटी जमीन से कील उठाती है और जिस कार में नैन्सी बैठना चाहती थी उस कार का टायर ही पंक्चर कर देती है और खुद दूसरी कार में जाकर बैठ जाती है। बाय बाय देवरानी जी। कार स्टार्ट होने से पहले ही नैन्सी भाग कर जाती है और स्वीटी की कार का टायर पंक्चर कर देती है।
कैसा लगा जिठानी जी?
तभी बाहर खड़े सभी लोग आते हैं।
ये तुम दोनों ने क्या किया? कार का टायर पंचर कर दिया। अब हम लोग घर कैसे जाएंगे?
रिक्शा से बेटा, और कैसे? इतनी होनहार बहुएं जो आई हैं हमारे घर।
सभी रिक्शा से रंजू निवास पहुंचते हैं। वहां पहुंचकर पहले ही दोनों बहुएं जाकर एक ही कमरे में घुसने लग जाती है। जेठानी जी हटिए, मुझे अंदर जाना है। इस कमरे में एसी है, इसमें मैं ही जाऊंगी, समझी तुम?
विवेक जी देखिए ना। अरे नैन्सी, दरवाजा टूट जाएगा, तुम लोग हटो दरवाजे से, चोट लग जाएगी।
तुम लोग फिर से चालू हो गई। हद कर दी है तुम दोनों ने। अरे हटो दरवाजे से और मेरे साथ आओ।
रंजू अपनी दोनों बहुओं को लेकर हॉल में बैठ जाती है।
किसे कौन सा कमरा चाहिए बताओ?
मुझे वो बालकनी वाला कमरा चाहिए जिसमें ठंडी हवाएं चले।
और तुम्हें नैन्सी?
अब बालकनी वाला कमरा जिसमें ठंडी हवाएं चले।
हमारे घर के सभी कमरों में एसी है और बालकनी भी, कोई भी कमरा ले लो।
सभी कमरे एक से ही थे, पर स्वीटी को नैन्सी का, नैन्सी को स्वीटी का, <laughs> एक दूसरे के कमरे में ही दोनों को खासियत दिख रही थी। दोनों के मसले का हल ही नहीं हो रहा था। तब हार कर रंजू कहती है,
मैं समझ गई तुम दोनों को क्या चाहिए। अपना अपना सामान लेकर छत पर सो जाओ, वहां बालकनी भी है और हवाएं भी। नहीं नहीं सासू माँ और श्यापा, नहीं नहीं ठीक है, मैं सो जाऊंगी किसी भी कमरे में। नैन्सी जाओ तुम छत पर सो जाओ।
मैं नहीं नहीं सासू माँ, मैं जाती हूँ ना कमरे में। Good night.
अभी जाओ और सो जाओ, फिर सुबह रसोई का भी तो देखना है।
अगली सुबह नैन्सी छह बजे ही उठ जाती है और अपनी सास के पैर दबाते हुए उनसे कहती है, जो हुआ उसे भूल जाइए सासू माँ, मुझे तो आपने ही पसंद किया था ना विवेक जी के लिए। अब मैं अपने सारे फर्ज निभाऊंगी।
सच्ची बहू, हे भगवान, चल किसी को तो अकल आई। तूने तो मेरा सारा टेंशन ही खत्म कर दिया बहू। मुझे तो लगा था कहीं आज भी तुम लोग शुरू ना हो जाओ।
नहीं नहीं मम्मी जी, बिल्कुल नहीं। हाँ जेठानी जी का मैं कुछ नहीं कर सकती, पर मेरी तरफ से आप निश्चिंत रहिए।
नैन्सी और रंजू आपस में हंस हंस कर बातें कर रही होती है। उनकी आवाज़ सुनकर स्वीटी की आंख खुल जाती है और वो उठकर बाहर आती है। नैन्सी को रंजू से हंसी ठिठोली करता देख लेती है। तो अब ये मम्मी जी को अपनी पार्टी में कर रही है, तो पापा जी को मैं अपनी पार्टी में कर लेती हूँ। Not a big deal. अब होगा शापा। स्वीटी रंजू से कुछ दूर बैठी अपने ससुर प्रफुल्ल के पास जाकर बैठ जाती है। पापा जी आइए मैं आपके पैर दबा दूं।
अरे नहीं नहीं बहू, हम लोग बेटी बहुओं से पैर नहीं छुआते। पर तुझे अचानक क्या हो गया?
मैंने तो अपनी मर्जी से प्रेम जी और इस घर को चुना था, पर मैं वो फर्ज निभा नहीं पाई। मुझे माफ कर दीजिए पापा जी। अब से ना मैं आपकी अच्छी बहू साबित होकर दिखाऊंगी।
आज तो कमाल हो गया रंजू, दोनों ही बहुएं एक सी बातें कर रही है। अभी ही नैन्सी ने भी यही कहा स्वीटी। चलो अब दोनों देवरानी जेठानी बहनों की तरह रहेंगी।
अच्छा तो ये बातें हो रही थी सासू माँ और देवरानी जी में। वैसे सासू माँ मैं क्या कह रही थी कि नाश्ते में क्या बना दूं?
अरे बहू, आज तुम दोनों की पहली रसोई है तो कुछ मीठा बना लो और साथ में पूरी सब्जी बना लेना। तुम्हारी मौसी सास को पूरियां बहुत पसंद है। कल जो हुआ उसके बाद तो वो बहुत चिढ़ी हुई है। पूरियां खाकर उनका मूड भी अच्छा हो जाएगा। और हाँ बहू, पूरियां एकदम खस्ता हो वरना न जाने क्या रायता फैल जाए।
ठीक है सासू माँ, मैं अभी जाकर खीर और पूड़ियाँ बनाती हूँ।
तुम पहले क्यों बनाओगी नाश्ता? पहले नाश्ता मैं बनाऊंगी, क्योंकि मैं इस घर की बड़ी बहू हूँ। मेरी पहली रसोई है, मैं ही पहली रसोई में जाऊंगी।
बिना नहाए धोए अपनी पहली रसोई के लिए रसोई में चली जाएंगी क्या जेठानी जी?
तो तूने कौन सा नहा लिया है? मुझसे बस दस मिनट पहले तो उठी है तू।
जो पहले नहाएगा वही पहले रसोई में जाएगा।
ऐसा कहकर नैन्सी सीधा बाथरूम में नहाने घुस जाती है। मम्मी जी देख रही है ना मम्मी जी, ये तो गलत है।
मैं ही मूर्ख हूं जो तुम लोगों की बातों में आ गई। तुम दोनों का कुछ नहीं हो सकता।
नहाने में कहीं देर ना हो जाए, इसलिए स्वीटी अपने कपड़े लेकर बाहर निकल जाती है और एक पब्लिक वॉशरूम में नहाकर वापस आ जाती है। ये सब रंजू की पड़ोसन श्वेता देख लेती है और वो स्वीटी का पीछा करते करते उसके ससुराल पहुंच जाती है।
अरे रंजू, अभी मैंने तेरी बड़ी बहू को एक पब्लिक वॉशरूम में से आते देखा। एक बार तो मुझे लगा कि मुझे कोई भ्रम हुआ है, पर नहीं, वो स्वीटी ही थी। भाई ऐसी क्या मुसीबत आन पड़ी कि कल की ब्याही बहू को बाहर जाकर नहाना पड़े।
अब वो वो तो
वो क्या है ना आंटी जी, स्वीटी कभी हाँ नहीं मानती, हो क्या ना स्यापा।
ये तेरी बहू क्या कह रही है रंजू? अब तो भगवान ही तुझे बचाए रंजू, मैं तो चलती हूँ।
रंजू की दोनों बहुएं फिर से अब रसोई में पहले कौन खाना बनाए इस बहस में लग जाती है। पहले मैं आई तो मैं ही खाना बनाऊंगी ना।
मैं भी आपके साथ ही रसोई में आ गई थी, तो मैं क्यों दूसरे नंबर पर रहूं?
एक काम करो, एक तरफ स्वीटी तुम खाना बना लो और एक तरफ नैन्सी तुम, अब तो ठीक है ना?
दोनों बहुएं एक एक स्लैब लेकर एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने होकर अपने अपने खाने को बनाने लग जाती है। ऐसी मीठी खीर बनाऊंगी कि सब उंगलियां चाटते रह जाएंगी। दस चम्मच चीनी डाल देती हूँ। स्वीटी नैन्सी की खीर में दस चम्मच चीनी डालता देखकर सोचती है, ये दस चम्मच डाल रही है तो मैं बारह चम्मच चीनी डाल देती हूँ।
मैं सब समझती हूँ जेठानी जी, मुझे देखकर आपने दो और चम्मच चीनी डाल दी। अब देखिए आप, खाना तो मेरा ही अच्छा बनेगा।
नैन्सी गुड़ लाकर खीर में गुड़ डाल देती है। तो अब तू देख। स्वीटी रसोई में रखी सारी बिस्किट्स को खीर में डाल देती है। तभी बाहर से आवाज आती है,
अरे बहू, आज कुछ खाने दोगी या बाहर से मंगवा लूं?
हाय राम, मैंने तो खीर के अलावा कुछ बनाया ही नहीं।
हो गया स्यापा।
दोनों बहुएं अपनी अपनी खीर लेकर टेबल पर जाती हैं।
ये क्या, बस खीर? सुबह से तुम दोनों ने मिलकर बस ये खीर बनाई है।
अब मैं आपके लिए पूरियां बना देती हूँ दीदी, आप नाराज मत होइए। आजकल की लड़कियां आपकी परतर थोड़ी ना कर सकती है।
मौसी सास जैसे ही पहली चम्मच खीर मुंह में डालती है, गुस्से से लाल हो जाती है।
ये क्या भला है रंजू, अगर तू नहीं चाहती कि मैं यहाँ रहूं तो कह देना, ये सब करने की क्या जरूरत थी। अब मैं कभी तेरे घर की दहलीज भी नहीं चढ़ूंगी।
रंजू के लाख मनाने पर भी उसकी बहन नहीं रुकती और वहां से चली जाती है।
अब तो हद हो गई, हर बात में तुम दोनों को परेशानी है ना, तो अब से तुम दोनों कुछ भी नहीं करोगी। बर्तन, कपड़ा, खाना, सफाई सभी कामों के लिए घर पर नौकर रहेंगे। और अगर तुम दोनों में से किसी ने भी किसी कपड़े को छुआ तो उसे कोई भी नहीं पहनेगा। जिस खाने को तुम में से किसी ने भी बनाया उसे कोई नहीं खाएगा। जिस जगह को साफ किया वहां कोई नहीं बैठेगा।
तुम दोनों ने बहुत अपनी मर्जी चला ली, अब लड़ती बैठो कि पहले कौन सांस लेगा।
पहले पहले तो नैन्सी और स्वीटी को ये सजा कोई वरदान सी लगी, पर धीरे धीरे उन्हें अपनी गलती का एहसास होने लगा। प्रेम, तुम ये क्रश्ड शर्ट ही पहनकर जाओगे क्या ऑफिस में? मैं इसे आयरन कर देती हूँ। स्वीटी अपने पति के शर्ट को आयरन करके उसे पहनने के लिए देती है।
सॉरी स्वीटी, पर तुम्हारे इस्त्री किए हुए कपड़े मैं नहीं पहन सकता।
ये कहकर प्रेम अलमारी से दूसरी शर्ट निकालकर पहनकर ऑफिस के लिए निकल जाता है। दूसरी ओर विवेक को अचानक बहुत खांसी हो जाती है।
लगता है मुझे डस्ट से एलर्जी हो गई है।
मैं बेडशीट चेंज कर देती हूँ विवेक जी। उफ, आपको कितनी प्रॉब्लम हो गई है। दो मिनट आप बाहर वेट कीजिए बस, मैं अभी साफ कर देती हूँ। नौकरों पर काम छोड़ने से ऐसा ही होता है।
नैन्सी पूरे कमरे की डस्टिंग कर अपने पति को अंदर बुलाती है।
नहीं नैन्सी, मैं अंदर नहीं सो सकता। कमरा तुमने साफ किया है ना, मैं हॉल में ही ठीक हूँ।
ये कहकर विवेक हॉल के फ्लोर पर ही सो जाता है, जिसे देख नैन्सी की आंखें भर आती हैं। वो सीधा स्वीटी के पास जाती है।
जेठानी जी, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। इन सब के चक्कर में हमारे पति हमसे दूर हो रहे हैं।
हाँ नैन्सी, सब स्यापा ठीक करना ही होगा। सभी नौकरों को छुट्टी देने का वक्त आ गया है।
हाँ जेठानी जी, अब सारा काम मिल बांट कर कर लेंगे, लड़ झगड़ कर नहीं।
रंजू की तरकीब काम आ ही जाती है और इस सबक के बाद स्वीटी और नैन्सी कभी भी झगड़ा नहीं करती। रंजू की लगाई तरकीब के बाद उसकी दोनों बहुएं बहनों की तरह एक साथ रहने लग जाती हैं। इसी तरह तीन महीने बीत जाते हैं। फिर एक दिन चाय पीते हुए प्रफुल्ल रंजू से कहता है,
मान गए भाग्यवान तुम्हें, दो महीने हो गए, मजाल है कि नैन्सी और स्वीटी में कोई बहस भी हुई हो। क्या तरकीब लगाई है।
तो घर पर बस बहू लाने से कुछ नहीं होता, उनकी निगरानी भी करनी पड़ती है। क्या लव मैरिज, क्या अरेंज, सबके वही ड्रामे।
पर अब तो सब सही हो गया ना रंजू जी, लव भी अरेंज भी।
तभी नैन्सी और स्वीटी वहां आती है और अपने सास ससुर के पैर छूती है।
पाई लागू सासू माँ।
लो जी, हो गया ना स्यापा। तूने पहले क्यों पैर छू लिए मम्मी पापा जी के? बड़ी तो मैं हूं ना। स्वीटी की बात सुनकर बेचारी रंजू को तीन महीने पहले हुए सारे किस्से एक बार में ही याद आ जाते हैं और उसके चेहरे का रंग उड़ जाता है।
ये क्या कह रही हो तुम स्वीटी?
<laughs> देखा ना पापा जी, मम्मी जी कैसे डर गई। कोई स्यापा नहीं है मम्मी जी, मैं तो मजाक कर रही थी। अब मेरे और नैन्सी के बीच कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। We are like best friends.
अच्छा अच्छा, तुम मजाक कर रही थी। अच्छी बात है बहू, हंसी मजाक तो घर पर होते ही रहने चाहिए।
वो सासू माँ, हम क्या कह रहे थे कि हमारी शादी को तीन महीने होने को आए और शादी में हम देवरानी जेठानी के झगड़े के कारण आपकी बहुत इंसल्ट हुई थी, तो उसे कंपेंसेट करने के लिए क्यों ना हम एक थ्री मंथ्स एनिवर्सरी पार्टी रख ले। <laughs> पार्टी की पार्टी हो जाएगी और सभी हम दोनों देवरानी जेठानी का प्यार भी देख लेंगे।
आइडिया तो अच्छा है। ए जी क्या कहते हैं आप? मुझसे क्या पूछना रंजू, बहुओं की इच्छा है तो कर दो पार्टी, पर खाने में बिरयानी ज़रूर रखना। आहा, खा कर मज़ा आ जाता है।
और सभी की मंजूरी से स्वीटी और नैन्सी अपनी शादी की सेलिब्रेशन पार्टी अपने घर पर ही अरेंज करती है और सोसाइटी वालों के साथ साथ अपने दोस्तों को भी बुलाती है।
विश्वास नहीं होता कि दोनों वही लड़कियां हैं। इनकी शादी तो मैं कभी भूल ही नहीं सकता। इतना ड्रामा, इतना ड्रामा, पहले इसका फेरा फिर उसका। <laughs> आप तो धन्य है रंजू जी कि इन दोनों को सुधार दिया।
हुण दसना तो नहीं चाहती है, पर तेनू दस देती है स्वीटी, ये सभी लोग कुछ ज्यादा ही नैन्सी नैन्सी कर रहे हैं। अपने सास ससुर को ही देख, ऊपर से कहा नैन्सी के कपड़े कहाँ तेरे। हो गया ना स्यापा। ऐसी कोई बात नहीं है प्रिया, तू ऐवें ही टेंशन पा रही है। प्रिया की बात सुनकर स्वीटी को मानो सब बदला बदला लगने लग जाता है। वो प्रेम को आवाज लगाती है, प्रेम चलो ना केक कट कर लेते हैं।
पहले विवेक और नैन्सी केक कट कर ले, फिर हम कर लेंगे। तुम यहीं रुको, पहले मैं उन्हें गिफ्ट दे आता हूँ।
और मेरी गिफ्ट?
अरे कभी तो बड़ों की तरह बिहेव करो स्वीटी, ये पार्टी है ना, इसे ही गिफ्ट समझ लो तुम।
ये कहकर प्रेम नैन्सी और विवेक के पास चला जाता है। अब होगा स्यापा। नैन्सी और विवेक केक कट कर लेते हैं और उसके कुछ देर बाद सुषमा नैन्सी के पास आकर कहती है,
सही है, सभी जेठानियों का यही है। छोटा केक तुझसे कटवा लिया और खुद के लिए तीन फ्लोर का केक मंगवाया है। देख कैसे केक काट रही है, देख तो। तो ये क्या कह रही है सुषमा? अरे मुझे तो तेरे लिए बड़ा बुरा लग रहा है नैन्सी, इसलिए कह रही हूँ।
और जो आग दोनों देवरानी जेठानी के दिलों में तीन महीने पहले जल रही थी वो फिर से सुलग जाती है। सुषमा की बात सुनकर नैन्सी गुस्से में अपनी सास को कहती है,
मैं सोने जा रही हूँ सासू माँ।
देखो जी, ये जाकर सोएगी और मैं ये झूठे बर्तन उठाऊंगी। अपना केक कट गया, अपने गेस्ट को खिला दिया तो मैडम चली सोने। मम्मी जी मैं भी सोने जा रही हूँ, बाकी गेस्ट को आप देख लीजिए।
ये अच्छा है, जो मैं करूँगी आप भी वही करेंगी। जेठानी है तो क्या, देख रहे हैं ना जेठ जी आप।
तो ये बात है, तो उभर रही है मेरे पति को। हाँ, तभी मैं सोचूं मेरे प्रेम को अचानक हुआ क्या। देख लो प्रेम, अगर तुम्हें नैन्सी पर इतना ही तरस आ रहा है तो मुझसे बात ही मत करना। अब खाना भी तुम्हें वही देगी।
हाँ हाँ, तीन महीने में बेचारे जेठ जी भी समझ गए हैं कि क्या चीज़ है आप। लव मैरिज में से लव तो चला गया, बच गया सिर्फ मैरिज। हर ऐसे भी कौन सा खाना देती है आप उन्हें, हमेशा मैं ही तो खिलाती हूँ।
दोनों देवरानी जेठानी में ऐसी लड़ाई होती है कि दोनों एक दूसरे के चेहरे पर केक दे मारती है और सभी लोगों के सामने फिर से रंजू निवास का तमाशा बन जाता है।
चलता हूँ रंजू जी, अब भगवान आपको बचाए।
सभी मेहमान वापस अपने अपने घर लौट आते हैं। बाहर आओ अपने अपने कमरे से दोनों। लो जी हो गया स्यापा, मैं क्यों आऊं बाहर? मम्मी जी ये आए आपकी प्यारी नैन्सी। वैसे भी सबका ध्यान तो उसी पर रहता है, इसलिए तो पहले केक कटवा गया उससे। अरे नैन्सी तू ही बाहर आ जा, तू तो मेरी अरेंज वाली बहू है ना।
और उसी बहू के लिए छोटा केक लाया गया था सासू माँ, मेरे तो भाग्य ही फूट गए। इस दिन के लिए मुझे बहू बनाकर लाया गया था क्या विवेक जी?
तुम दोनों जाओ और अपनी अपनी पत्नियों को समझाओ, न जाने रह रह कर क्या हो जाता है इन्हें।
दोनों लड़के अपनी अपनी पत्नियों के कमरे में जाते हैं। इसीलिए मुझे ब्याह कर लाए थे ना प्रेम तुम। तुम्हें तो मैं अभी बताती हूँ, अभी करती हूँ डैडी को कॉल।
I am sorry ना जानो, सब मेरी गलती है। तुम्हारे लिए एक बड़ा सा गिफ्ट लाता हूँ कल मैं, अब शांत हो जाओ।
गिफ्ट? अच्छा ठीक है।
सोच रहा हूँ कल एक बड़ा सा केक ले आऊँ तुम्हारे लिए, फिर हम दोनों उसे सीक्रेटली काटेंगे, तब शायद तुम्हारा गुस्सा शांत हो जाए।
हो गया शांत।
विवेक और प्रेम को लगता है कि उन्होंने सब संभाल लिया है, पर असली बला तो अभी आने वाली थी। अगली सुबह उनके घर पड़ोस के घर से शादी का कार्ड आता है।
अपने घर के फंक्शन में तो ना मिली बिरयानी, अब मिश्रा जी के बेटे की शादी में ही जाकर खाऊंगा।
ससुर जी ऐसा क्यों बोल रहे हैं आप, मैं अभी बिरयानी बना देती हूँ।
नैन्सी के बोलने की देरी थी और भागती हुई स्वीटी सीधा रसोई में जाकर चावल कुकर में डाल देती है।
वाह, यूट्यूब से देखकर तो दूध उबालती थी <laughs> और ये बिरयानी बनाएंगी।
दोनों बहुएं आमने सामने के स्लैब पर जाकर काम में लग जाती है। नैन्सी बिरयानी बनाना शुरू करती है और खड़े मसाले पीसने लगती है। ज्यादा मसाले डालकर पापा जी को अपनी ओर करना चाहती है ये, पर मैं अभी कम नहीं हूँ। स्वीटी नैन्सी के डबल मसाले अपनी बिरयानी में डाल देती है। उसे देखकर नैन्सी भी अब आधे आधे चम्मच की बजाय चार चम्मच मसाले डाल देती है। ये तो मैं होने ही नहीं दूंगी। स्वीटी रसोई के सारे डिब्बों के मसालों को अपने बिरयानी में डालकर अपने ससुर के सामने परोसती है। उसके पीछे पीछे नैन्सी भी अपनी बिरयानी लेकर आती है। मजा लूटिए पापा जी, आपकी बिरयानी हाजिर है।
नहीं, बिल्कुल नहीं। ससुर जी को बिरयानी खिलाने की बात मैंने की थी, तो वो मेरी बिरयानी पहले खाएंगे। पर प्लेट तो मेरा यहाँ पहले पहुंचा, तो पहले पापा जी मेरी बनाई बिरयानी खाएंगे।
अरे बाबा, मैं एक साथ दोनों के प्लेट से बिरयानी खा लूंगा। इस लड़ाई में मेरा तो फायदा ही हुआ है कम से कम।
प्रफुल्ल जैसे ही एक चम्मच बिरयानी खाता है, उसके कान से धुआं निकलने लगता है।
हे भगवान, ये क्या जहर है? मुझे मारने का इरादा है क्या? आज तो इस बिरयानी को चक्कर बिरयानी से ही डर गया हूं मैं तो।
अरे तो आपसे किसने कहा था इनसे बिरयानी बनवाने को? रात में शादी में जाते तब खा लेते, पर आप तो ऐसे करते हैं मानो जमाने से भूखे मर रहे हो। मैं पार्टी में गाउन पहन कर जाऊंगी मम्मी जी।
मेरी ड्रेस के आगे किसी का गाउन टिकेगा भी क्या सासू माँ? वैसे आप क्या पहनोगी?
अरे सत्यानाश हो, तुम दोनों ही चले जाना अपने भूखड़ ससुर के साथ, मुझे नहीं जाना कहीं।
निशा और आकाश की शादी को तीन साल हो गए थे। निशा अपने पति और सास के साथ काफी खुश थी, लेकिन आज घर में कुछ हलचल सी मची हुई थी, क्योंकि गांव से एक फोन आया था जिसने निशा की नींद उड़ा के रख दी थी।
हाँ हाँ बहू, मेरी सास और तुम्हारी दादी सास आ रही है गांव से, वो भी दो महीनों के लिए।
क्या मासा, क्या वो बहुत सख्त है? मेरा मतलब पुराने ख्यालों की हैं।
हाँ बहू, बहुत सख्त है, और तुम्हें तो पता है गांव की औरतें कैसी होती है, वो हम शहर वालों की तरह मॉडर्न विचारों वाली नहीं होती। तुम्हें ना बहुत सावधान रहना होगा उनसे।
हाँ, और दादी सा को नाराज भी नहीं कर सकते। इस घर में सबसे बड़ी है वो, उनका कहना कोई नहीं टालता। तुम बस दो महीने संभाल लेना निशा।
हाँ हाँ, मैं पूरी कोशिश करूंगी उनको खुश करने की। आप दोनों बस मुझे ये बता दीजिए कि उन्हें क्या-क्या पसंद है, ठीक है? जिससे मुझसे कोई गलती ना हो जाए।
ये भी कोई कहने की बात है, कल से ही मैं तुझे बताती रहूंगी कि मासा को क्या-क्या पसंद है।
निशा रात भर सोचती रही कि उसकी दादी सास कैसी होगी, उन्हें क्या पसंद होगा और वो उनको पसंद भी आएगी या नहीं। सोचते सोचते उसकी आंख लग गई और वो सुबह जैसे उठती है, आठ बजे उठकर किचन में पहुंच गई।
गुड मॉर्निंग मासा।
राधे राधे बोलने की आदत डाल ले बहू, दो दिन में तेरी दादी सास यहाँ होगी और उनके सामने ना ये नाइट सूट में नीचे मत आ जाना। सात बजे नहा कर सर पर पल्लू रख कर ही नीचे आना, समझी? नहीं तो माँ साहब बहुत नाराज हो जाएंगी।
क्या सर पे पल्लू रखना पड़ेगा मासा? और सात बजे उठना होगा, वो भी नहा के रसोई में आना होगा?
हाँ, जब मैं शादी करके आई थी तब तो मैं छह बजे उठती थी, पर तू सात बजे ही उठना, कोई बात नहीं, ठीक है?
और क्या क्या करना होगा मासा?
और उनको देसी खाना पसंद है। ये बाहर का खाना ना वो बिल्कुल पसंद नहीं करती बहू। उन्हें ऐसी बहुएं पसंद है जो उनकी सेवा करे, ऊंची आवाज़ में बात ना करे। और हाँ, उनके सामने घूंघट तो सर से उठाना ही मत। गांव से है ना, थोड़े पुराने ख्यालात की हैं।
हाँ हाँ, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं उनका दिल जीत पाऊँ और मैं घूंघट बिल्कुल नहीं उतारूंगी, सच में।
<laughs> तुम कर लोगी ना? कहीं ऐसा ना हो कि दादी सा तुमसे नाराज होके यहाँ से चली जाए।
देखिए ना मासा, ये कैसे मुझे चिढ़ा रहे हैं।
अरे चुप करना, क्यों परेशान कर रहा है बहू को? देख नहीं रहा कि पहले से कितनी परेशान है वो।
हाँ, घूंघट तो करना होगा, सेवा करनी होगी, सुबह जल्दी उठना होगा और भी पता नहीं क्या क्या।
हे भगवान, बचा लेना मुझे।
दो दिन में निशा की दादी सास आने वाली थी। इसी दो दिन में निशा ने सारे मॉडर्न कपड़े अलमारी के अंदर रख दिए, जल्दी उठना शुरू कर दिया, सर पर घूंघट रखने की प्रैक्टिस करने लगी, मतलब घूंघट के साथ काम करने की। और दो दिन के बाद आज दादी सास घर पर आ ही गई आखिर।
अरे कट्ठे है बहू रानी, अभी तक आई कौनी मारे से मिलने, मने देखना है कैसी लागे वो।
हाँ, बस मासा आती ही होगी, आपके लिए चाय बना रही है।
ठोक दूं दादी सा?
अरे बहू ये घूंघट करे हैं।
हाँ मासा बहुत संस्कारी है, जैसे गांव में होती है ना बहुएं, बिल्कुल वैसी है।
दादी सा आप लीजिए ना चाय, मैं आपके लिए दाल बाटी चूरमा बना लाती हूँ।
ठीक से बहू, जा तू अपनो काम कर ले, आज तेरे हाथ की दाल बाटी खा लेवेंगे।
निशा को अपनी सास और पति ने जैसे जैसे समझाया था वो सब कुछ वैसे ही कर रही थी। वो अपनी दादी सास को खुश करना चाहती थी, उनका दिल जीतना चाहती थी, इसलिए उसने संध्या आरती भी खुद से करने का फैसला लिया।
ये तो पूजा पाठ भी कर लेवे है कावेरी, बड़ी चोखी आवाज इसकी।
हाँ माजी साहब बड़ी संस्कारी है, संध्या की आरती भी और सुबह की आरती भी खुद ही करती है।
सुबह जल्दी उठ जावे है।
हाँ माजी साहब, सात बजे से नहा धो के तैयार हो जाती है, फिर पाठ भी करती है और आरती भी गाती है।
हाँ दादी सा, बहुत संस्कारी है निशा, बाकी लड़कियों की तरह नहीं है, बिल्कुल वैसी है जैसे गांव में होती है। हाँ वो तो मने दिख ही रहा से, एकदम गांव जैसी बहू है कि जैसी है ये तो।
निशा पूरा दिन घूंघट करके और दादी माँ को खुश करके जब कमरे में आती है तो घूंघट छोड़कर अपना नाइट सूट पहन लेती है और थक कर बिस्तर पर गिर जाती है।
<laughs> के हुआ छोरी, हवा टाइट हो गई के थारी?
हम्म, आज तो बस पहला दिन था और मेरा ये हाल है, कैसे निकलेंगे दो महीने? मैं तो मर ही ना जाऊँ कहीं।
अरे दादी सा के सामने तो बड़ी संस्कारी बहू बन रही थी तुम। ठोक दूं दादी सा, दाल बाटी चूरमा, संध्या आरती <laughs> और भी पता नहीं क्या क्या।
हंस लो हंस लो, तुम्हें ये घूंघट रखना पड़ता ना सर पे और खाना बनाना पड़ता गर्मी में, तब पता चलता। तुम्हें पता है मैं कितने मॉडर्न कपड़े पहनती हूँ, ये घूंघट वूंघट मुझसे नहीं होता। फिर भी सिर्फ दादी सा को खुश करने के लिए इतना सब कुछ कर रही हूँ।
हाँ हाँ जानता हूँ मैं, तुमने आज तक ऐसा कुछ नहीं किया।
कहीं मेरे बाल चले गए तो घूंघट करते करते मैं क्या करूँगी फिर?
<laughs> अरे ऐसा कुछ नहीं होता, चिंता मत करो, कुछ नहीं होगा। बस थोड़ा सब्र और फिर तो दादी सा चली जाएंगी।
हाँ, अब और कुछ कर भी तो नहीं सकते ना। दो महीने इसी घूंघट को अपना दोस्त बनाना पड़ेगा। चलो मैं सो जाती हूँ, कल सुबह जल्दी भी तो उठना है।
हाँ, प्रभात आरती और भजन के लिए। <laughs> सुनो, मुझे मत उठाना, हाँ, मैं तो सोऊंगा आराम से।
रुको, मैं तुम्हें अभी बताती हूँ।
<laughs>
निशा और आकाश के कमरे से हंसने और दौड़ने की आवाज़ आ रही थी और तभी दादी साहब वहां से गुजर रही थी, वो आवाज़ सुन लेती है।
अरे की हुआ, इतनी आवाज कैसी है?
अरे बाप रे आकाश, मैंने तो नाइट सूट पहना है, तुम दरवाज़ा मत खोलना प्लीज।
अब कुछ नहीं हुआ दादी सा। तो ये आवाज कैसी आवे है कमरे से? बहुत ठीक तो से।
हाँ मैं ठीक हूँ दादी सा, वो बस कमरे में चूहा आ गया था तो उसी को भगा रहे थे।
अरे कमरा खोल, मैं आके भगाऊं।
आ, नहीं नहीं दादी सा, अब भाग गया भाग गया वो, आप जाके आराम करिए।
ठीक है, मैं जाऊं।
इस बार तो निशा बच गई, पर उसने आगे से ध्यान रखना शुरू किया कि वो बिना घूंघट के कभी भी दादी सा के सामने ना आए। उसे डर था कि कहीं दादी सा उससे नाराज होकर चली ना जाए। तीन साल की शादी में ये निशा के साथ पहली बार हुआ था जब उसने घूंघट डाला था, वो भी गांव से आई अपनी दादी सा को खुश करने के लिए। हालांकि निशा को घूंघट करने में दिक्कत तो बहुत आ रही थी, पर उसके पास इसके अलावा और कोई रास्ता भी तो नहीं था। सुबह के सात बजे हैं।
अरे बहू, तू इतनी सवेरे उठ गई, वो भी नहा के तैयार हो गई है। तू तो घनी संस्कारी लागे है। आज तो हमारी भी आंख ना खुल रही थी, ये तो तेरे भजन से खुल गई।
हाँ दादी सा, मेरा तो नियम है, मैं रोज़ सवेरे उठ जाती हूँ और पाठ करके आरती गाती हूँ।
तू छोरी आजकल की छोरियों से बिल्कुल अलग लागे है।
<laughs> जी दादी सा, आपके लिए चाय बना दूँ?
हाँ हाँ, बना दे बना दे।
एक कप मेरे लिए भी बना देना बहू।
जी ठीक है मासा।
देखा मासा, कैसे सुबह सुबह रसोई में लग जावे है। घर का सारा काम जाने है ये, सब कुछ संभाल लेवे है।
हाँ हाँ देख लियो मैंने। मैं सोच रही थी कि शाम को कठे घूमने चलते हैं सब लोग।
हाँ हाँ, किधर जाना चाहेंगी आप मासा? आप जहाँ बोले वहीं चलेंगे हम सब।
दादी सा को तो मंदिर ही बहुत अच्छा लगेगा। वो नया कृष्ण जी का मंदिर खुला है ना, वहीं चलते हैं सब। दर्शन भी हो जाएंगे सबके और घूम भी लेंगे।
मंदिर चलेगी तू? तो कहीं बाहर घूमने नहीं जावे है, जैसे सिनेमा देखने, बाहर होटल में खाने, बाजार।
अरे दादी सा, अब आप आई हैं तो जो आपको अच्छा लगे मैं वही करूँगी। हम सब मंदिर ही चलते हैं, शाम की आरती करके प्रसाद खा के ही लौटेंगे।
ठीक है, मंदिर ही चलते हैं फिर, जैसे बहू कहे।
निशा एड़ी चोटी का दम लगा रही थी अपनी दादी सास को खुश करने के लिए, जिसके लिए वो ऐसी चीजें कर रही थी जो उसने आज तक नहीं की थी। दादी सा लाइए, मैं आपके पैर दबा देती हूँ, आप थक गई होंगी ना?
अरे कोई बात नहीं बहू, तू फिक्र ना कर।
अरे लाइए ना दादी सा, बड़ों की सेवा से तो पुण्य ही मिलता है।
<laughs> जीती रहे बहू, जीती रहे। अच्छा बहू, तू शहर से है तो पढ़ाई तो तूने करी ही होगी, कट्ठे तक पढ़ाई करी है तूने?
<laughs> दादी सा मैंने कॉलेज किया है और मास्टर्स भी किया है। मैं अपने कॉलेज की टॉपर थी, टॉपर। अम, मतलब पहले नंबर पर आती थी मैं दादी सा।
अरे वाह छोरी, तू तो बड़ी तेज है। अच्छा अब ये बता कि कॉलेज जाती होगी तो कपड़े तो शहर की लड़कियों जैसी ही पहनती होगी ना? मारा मतलब से कि जीन्स, टॉप, स्कर्ट यही सब पहनती होगी ना तू?
अगर दादी सा को बता दिया कि मैं कॉलेज में यही सब पहनती हूँ तो कहीं मुझसे नाराज़ होके चली ना जाए। क्या करूँ क्या करूँ, झूठ ही बोल देती हूँ, इससे दादी सा का मन भी रह जाएगा। अम, नहीं नहीं दादी सा, मैं तो कॉलेज में भी सलवार सूट ही पहनती थी। मैंने तो कभी जीन्स, टॉप, टी शर्ट्स को हाथ भी नहीं लगाया। मैं तो हमेशा से ही ऐसे ही कपड़े पहनती आई हूँ।
अच्छा अच्छा, तू तो शहर की लड़कियों से बिल्कुल अलग से है छोरी, सच में। पर आजकल वो कहते हैं कि हाँ हनीमून, आकाश के सामने तो ये सब पहना ही होगा, है ना?
अब इन्हें क्या बताऊँ कि मैंने तो बहुत छोटे से छोटे कपड़े पहने हैं। नहीं नहीं नहीं, दादी सा मार ही डालेंगी मुझे ये सब सुन के। अरे नहीं नहीं दादी सा, मैंने तो हनीमून पे भी सलवार सूट से पहने थे। <laughs> मुझे ना बहुत शर्म आती है ऐसे सब कपड़े पहनने में।
कि हनीमून पे भी सलवार सूट पहना था तो थारे पति ने कुछ कहा नहीं? मारा मतलब से है कि आजकल के छोरों को तो मॉडर्न छोरियां ही चोखी लागे हैं।
नहीं नहीं, आकाश को मैं जैसे ही हूँ वैसे ही पसंद हूँ दादी सा।
ठीक से ठीक से, जीती रहे।
लगता है दादी साहब मुझसे अभी तक इम्प्रेस नहीं हुई है। पर क्यों? मैंने तो इतना सब किया है, फिर भी ये मुझसे इम्प्रेस क्यों नहीं हो रही? कहीं इन्हें शक तो नहीं कि मैं झूठ बोल रही हूँ कपड़ों को लेकर। क्या करूँ ऐसा जो दादी सा को यकीन हो जाए कि मैं संस्कारी ही हूँ। मैंने तो सब कुछ करके देख लिया। आ, आइडिया, यही करूँगी। अब इससे तो दादी सा ज़रूर इम्प्रेस हो ही जाएंगी मुझसे। निशा ने अपनी दादी सा को इम्प्रेस करने के लिए कुछ सोच लिया था। इसी बारे में चर्चा करने वो अपने पति और सास के पास आती है।
क्या सत्संग? तू घर में सत्संग रखवाना चाहती है? अरे पर क्यों?
अरे माँ जी, दादी सा को कैसे पता चलेगा कि मैं बिल्कुल उनके गांव जैसी बहुओं की तरह हूँ? हम सत्संग रखवाएंगी और मैं वहां घूंघट में ही आऊंगी।
इतने लोगों के सामने घूंघट में ये कुछ ज्यादा नहीं हो जाएगा?
हाँ बहू, रहने देना, जितना तूने किया है वो सही है।
नहीं नहीं मासा, मुझे यकीन है कि दादी सा को सत्संग में मजा आएगा और इससे वो मुझे भी पसंद करने लगेंगी।
अरे पर बहू, हम दोनों ने तो हमेशा किटी पार्टी ही की है, अब ये सत्संग कैसे रखेंगे? और इसका मुझे बिल्कुल आइडिया भी नहीं है। अब ये सब ना तू देख ले, मुझे तो समझ में नहीं आएगा ये सब।
ठीक है, तो ये तय रहा कि हम सत्संग रखवा रहे हैं शाम को। आप बस सारी औरतों को न्योता दे दीजिएगा। निशा ने दादी सा के लिए सत्संग भी रखवा दिया और आज वो सच में घूंघट में बैठी थी और पूजा पाठ कर रही थी।
अरे कावेरी बहू, जरा अट्ठे आना। ये निशा बहू आज भी घूंघट करके बैठी है इतने लोगों के सामने।
हाँ माँ जी, बहुत संस्कारी है ना, अपनी मर्यादा नहीं छोड़ते कभी भी ये माँ जी सा।
यहाँ देख तो, बाकी घरों से भी तो बहुएं आई है आस पड़ोस की, उन्होंने तो जीना सटाप सब कुछ पहना हुआ है।
हाँ, आपकी पोता बहू सबसे अलग है ना माँ जी सा।
हाँ, सारे जग से अलग सही है छोरी तो। अच्छा कावेरी, आकाश को कहना कल मारे गांव की टिकट करवा दे, अब मैंने जाना चाहिए वापस।
क्यों हुआ माँ जी सा? आप तो दो महीने रुकने वाली थी ना, अभी तो बस एक ही महीना हुआ है।
बस पोता बहू ने देख लिया, तुझसे मिल ली, अब गांव में भी मन्ने काम है।
ठीक है माँ जी सा, मैं आकाश को कह देती हूँ।
आकाश ने दादी सा के गांव की टिकट करवा दी और आज शाम की बस से वो वापस गांव जा रही है।
कावेरी, निशा बहू कट्ठे है, पूजा कर रही है कि फिर से?
नहीं नहीं माँ जी सा, आपके रास्ते के लिए नाश्ता बना रही है, बस अभी आती होगी। आ, लो आ गई।
लीजिए दादी सा, आपका डिब्बा, इसमें आपकी पसंद की सारी चीजें हैं।
निशा बहू देख, मन्ने तुझसे एक जरूरी बात करनी है, आज हमारे पास बैठ जा।
क्या हुआ दादी सा, मुझसे कोई भूल हो गई क्या?
अरे ना ना, भूल कौन हुई थारे से कोई भी।
पर बहू देख, अब जमाना बदल गया से, तुझे भी अपने आप को थोड़ा बदलना चाहिए, समझी? देख यह जिन्ना सटाप स्कर्ट में थारे वास्ते लाई थी, अब तो हमारे गांव में भी बहू ऐसा सब कुछ पहने, पर तू तो कायर छोड़ो, मैं ये वापस ले जान हूँ क्योंकि तूने तो कभी पहना ही नहीं ना ये सब, है ना? सारा दिन पूजा पाठ और इस घूंघट को लेकर चला है। ठीक से चल अब मैं चलूँ, हमारी बस का टाइम हो गया सा, तू अपना ख्याल रखना।
निशा, कावेरी और आकाश बस एक दूसरे की तरफ देखते ही रह जाते हैं। जिन दादी सास को निशा ने इम्प्रेस करने के लिए घूंघट डाला था, वो असल में उसके लिए मॉडर्न कपड़े लेकर आई थी, जो निशा के घूंघट के नाटक की वजह से उसके हाथ से निकल ही गए। <laughs>